Hello friends, I am Neelam and welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ कि 7 month प्रेग्नेंट लेडी के लिए आप किस तरीके से परफेक्ट केसर बादाम मिल्क रेडी कर सकते हैं। तो आज मैं यही वीडियो आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। तो यहाँ पर इसको बनाने के लिए मैं 25 से 30 बादाम लिए हुए हैं। तो यहाँ पर मैं 3 से 4 दिन के लिए इनको बनाकर रख लूँगी। तो यहाँ पर इनको मैंने 2 से 3 घंटे के लिए पानी में भिगो दिया था और मैंने इनका छिलका निकाल दिया है। और मैंने 3 से 4 किशमिश ली हुई है, 2 काली मिर्च ली यूज़ करने वाली हूँ। इसी के साथ मैं इसको पीस लूँगी। तो यहाँ पर एक मिक्सी का जार लेंगे इसको बनाने के लिए। ये बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। तो थोड़ा सा इसमें पानी यूज़ करेंगे और मैंने 2 इसमें काली मिर्च ऐड की है, 3 से 4 मैंने इसमें किशमिश ऐड की है। तो ये केसर बादाम मिल्क बहुत ही हेल्दी है। तो यहाँ पर थोड़ा सा इसमें पानी यूज़ करेंगे और इसको बिल्कुल बारीक पेस्ट तैयार कर लेंगे। आप देख सकते हैं सभी बादाम को मैंने पीस लिया है और इसको बारीक पेस्ट बना लिया है। तो इसको एक बल्क बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। और मैंने यहाँ पर 3 से 4 दिन के लिए एक साथ ही सभी बादाम को पीस लिया था। अगर आप इसको डेली पीसना चाहते हैं तो इसमें 5 बादाम यूज़ करें आप और 2 किशमिश ऐड कर सकते हैं और सिर्फ एक काली मिर्च ऐड करेंगे तो आप इसको डेली बनाकर पीस सकते हैं। बट मैं इसको फ्रीज़ में रख लूँगी पीस कर इसी तरीके से। तो मैंने 4-5 दिन का एक साथ ही बना लिया है। तो यहाँ पर इसमें एक कढ़ाई ले ली है इसको बनाने के लिए और इसमें 1 टीस्पून देसी घी ऐड करेंगे। इसको देसी घी में ही बनाना होता है। तो फ्लेम को मैंने मीडियम कर दिया है। देसी घी को कढ़ाई में ऐड कर देंगे। सिर्फ इसमें 1 टीस्पून ही घी ऐड करना है और घी को हम अच्छे से मेल्ट होने देंगे, गर्म होने देंगे इसको। तो आप देख सकते हैं घी मेल्ट हो चुका है और काफ़ी गर्म हो चुका है। फ्लेम को मैंने बिल्कुल लो कर दिया है और इसमें ऐड करेंगे जो मैंने बादाम का पेस्ट बनाया था, इसमें एक बड़ी चम्मच हम इसमें बादाम का पेस्ट ऐड कर देंगे और इसको बिल्कुल लो फ्लेम पे 2 से 3 मिनट के लिए भूनना है। तो देसी घी में इसको कंटिन्यू चलाते हुए हमें भूनना है। इस kesar badam milk को वैसे तो कोई भी पी सकता है बनाकर, जिसको वीकनेस हो, बहुत ज़्यादा कमजोरी महसूस होती है तो वो इस तरीके का मिल्क बनाकर पी सकते हैं। बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। बट ये इस तरीके का मिल्क प्रेग्नेंट लेडी के लिए ऑलमोस्ट बनाया जाता है। जो वो 7 month स्टार्ट करती हैं तो उनके लिए ये डेली मॉर्निंग में मिल्क बनाकर दिया जाता है उनको। तो इससे बहुत ही ज़्यादा एनर्जी फुल उनको फील होता है, बहुत ही एनर्जी मिलती है इस तरीके के मिल्क को पीने से। तो उनको डेली बनाकर पिया जाता है। आप देख सकते हैं मैंने सभी बादाम को लो फ्लेम पे 2 से 3 मिनट के लिए भून लिया है। तो यहाँ पर एक गिलास बना रही हूँ, तो इसमें एक गिलास इसमें मिल्क ऐड कर देंगे और फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसको बादाम को दूध में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इसको मीडियम फ्लेम पे ही बीच में 1-2 बार चलाते रहेंगे और इसको हम पका लेंगे। तो यहाँ पर इसमें 1 टीस्पून में शुगर ऐड कर रही हूँ, चीनी ऐड कर रहे हैं। मीठा इसमें बहुत ज़्यादा नहीं ऐड करेंगे क्योंकि इतना मीठा इसके लिए सफिशेंट है। बहुत ज़्यादा मीठा भी प्रेग्नेंट लेडी के लिए सही नहीं है। तो यहाँ पर इसको बनाने के लिए हम kesar badam milk बना रहे हैं। तो यहाँ पर इसमें केसर ऐड करेंगे। केसर के 4 स्ट्रेन इसमें ऐड करेंगे, सिर्फ 4 धागे ही इसमें ऐड करने हैं, इससे ज़्यादा हमें इसको नहीं यूज़ करना है। तो आप देख सकते हैं मैं सिर्फ इसमें 4 धागे ही यूज़ करने वाली हूँ।
केसर का टेक्सचर बहुत ही ज़्यादा गर्म होता है तो इस तरीके से इसे बहुत ज़्यादा भी एक साथ नहीं यूज़ करना चाहिए। तो इसमें सिर्फ देख सकते हैं आप, मैंने सिर्फ चार ही इसके इस तरीके से स्ट्रेन लिए हैं। तो इसको दूध में ऐड कर देंगे। इतना ही यूज़ करना है, इससे ज़्यादा हमें इसका यूज़ नहीं करना है। तो मिल्क में इसको ऐड करेंगे और इसको दूध के साथ ही मिक्स कर देंगे और धीरे धीरे ये अपना कलर कलर छोड़ने लगेगा। तो ये दूध पकता रहेगा और दूध हल्का हल्का सा येलो कलर पर आ जाएगा जब केसर इसमें अच्छे से मिक्स हो जाएगा। और ये बहुत ही केसर का दूध बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है, बहुत ही ज़्यादा अच्छी नींद आती है इसे लेकर और बहुत ही सिंपल रेसिपी है। इसको बस कुछ भी नहीं करना, आप थोड़ी देर के लिए हम इसको पका लेंगे। और आप देख सकते हैं दूध में एक बॉयल आ चुका है, बहुत बढ़िया से दूध पक चुका है। तो इस तरीके का kesar badam milk पीने से मसल्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं। तो इस तरीके का दूध बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है। तो दूध बनकर रेडी हो चुका है, आप देख सकते हैं। तो इसको हम डिश आउट कर लेंगे। तो बस इसको कुछ देर के लिए और पका लेंगे। बादाम पेस्ट इसको मिक्स करने के बाद इसको दो से तीन मिनट के लिए और पकाना होता है। तो फ्लेम को मीडियम रखने के बाद इसको मैंने दो तीन बार बीच में स्टर किया है और इसको कंटिन्यू पका रही हूँ। और आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर बहुत ही बढ़िया क्रीमी सा हो गया है और बहुत ही ज़्यादा अच्छी खुशबू आ रही है केसर की और कलर भी केसर ने बहुत ही अच्छा सा छोड़ा है इसमें। तो देख सकते हैं दूध का कलर हल्का सा येलो हो गया है। तो इसको साइड से भी स्क्रैप करेंगे, हल्का सा निकाल लेंगे इसको जो साइड में लग गया है। तो बस दूध बनकर रेडी हो चुका है। तो गर्मा गर्म ही kesar badam milk को हम इसको सर्व करेंगे। तो इसको अलग निकाल लेंगे। तो इस तरीके का kesar badam milk आप प्रेग्नेंट लेडी के लिए बना कर दे सकते हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। तो आप देख सकते हैं मिल्क को मैंने सर्व कर दिया है। देख सकते हैं कितना ज़्यादा यम्मी लग रहा है देखने से ही, बहुत ज़्यादा बढ़िया बना हुआ है। तो kesar badam milk बनकर हमारा रेडी हो चुका है। आई होप आप सभी को ये पसंद आएगा। वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।